जटाटवीगलज्जलप्रवाहपावितस्थले गलेऽवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्डमड्डमड्।
नमस्कार। और हम आपको बताएँगे कि अमावस्या और गंडांत योग, अमावस्या और गंडांत योग में जन्मे जातक का उसके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। देखिए, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसा माना जाता है कि हम जैसा कार्य करते हैं उसे के अनुरूप हमें ईश्वर सुख और दुख देता है। सुख दुख का निर्धारण ईश्वर कुंडली में ग्रहों स्थिति के आधार पर करते हैं। तो जिस व्यक्ति का जन्म शुभ समय में होता है उसे जीवन में अच्छे फल मिलते हैं। अब वो शुभ समय कौन सा है वो योग द्वारा पता चलता है। और जिनका जन्म अशुभ समय में होता है उसे कटु फल मिलते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यह शुभ समय क्या है और अशुभ समय किसे कहते हैं, उन्हीं में से दो योग हैं, अमावस्या और गंडांत योग। तो चलिए हम गंडांत योग के बारे में बताते हैं। गंडांत योग को संतान जन्म के लिए अशुभ समय कहा गया है। इस समय संतान जन्म लेती है तो गंडांत शांति कराने के बाद ही पिता को शिशु का मुख देखना चाहिए। पराशर महोदय एक बहुत बड़े पंडित हैं, उन्होंने भी इसका उल्लेख किया था। उनके अनुसार तिथि गंड में बैल का दान, नक्षत्र गंड में गाय का दान और लगन गंड में स्वर्ण का दान करने से दोष मिटाता है। ऑप्शंस, ऑप्शंस भी रहते हैं, क्योंकि आज यदि आप बैल का दान और गाय का दान करें तो बहुत ज़्यादा महँगा पड़ता है। स्वर्ण का दान तो एक फॉर्मेलिटी के तौर पे चीज़ें दान की जाती है, जो आपको पंडित वगैरह बता देंगे। तो संतान का जन्म अगर गंडांत पूर्व में हुआ है तो पिता और शिशु का अभिषेक करने से और गंडांत के अंतिम भाग में जन्म लेने पर माता एवं शिशु को अभिषेक कराने से दोष कटता है। अब है अमावस्या। ज्योतिष शास्त्र में अमावस्या को दर्श के नाम से जाना जाता है और इस तिथि में जन्म माता-पिता की आर्थिक स्थिति पर बुरा प्रभाव डालता है। तो जो व्यक्ति अमावस्या तिथि में जन्म लेते हैं उन्हें जीवन में आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है कहीं ना कहीं। इन्हें यश और मान सम्मान पाने के लिए काफी प्रयास करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि इन्हें नहीं मिलता हो, प्रयास बहुत करना पड़ता है। अमावस्या तिथि में भी जिस व्यक्ति का जन्म पूर्ण चंद्र रहित अमावस्या में होता है वह अधिक अशुभ माना जाता है। तो इस अशुभ प्रभाव को कम करने के लिए घी का छाया पात्र दान करना चाहिए। रुद्राभिषेक और सूर्य और चंद्र की शांति कराने से भी इस स्थिति में जो जन्म होता है वो अशुभ प्रभाव को कम करता है। क्या करना है? घी का छाया पात्र दान करना होता है और रुद्राभिषेक और सूर्य और चंद्र की शांति करवाई जाती है, मतलब मंत्रों का जाप करवाया जाता है। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए, और कोई भी स्पिरिचुअल चीज़ अगर यदि आपको लेना हो तो आप शिवागो डॉट कॉम से ले सकते हैं। वहाँ पे सारी चीज़ें आपको जेन्युइन, ऑथेंटिक और लैब टेस्टेड मिलेंगे। धन्यवाद।